नमस्कार दोस्तों, मार्गदर्शन पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं बात करूँगी बहुत महत्वपूर्ण विषय पे। देखिए, विषय इसलिए इतना महत्वपूर्ण है कि ये है नौ ग्रहों के बारे में। जैसा कि आज की समस्या ये है कि हर कोई व्यक्ति किसी न किसी ग्रह के पीड़ित होने से काफ़ी परेशान है और हर कोई अपनी कुंडली दे करके ज्योतिष से दिखवा भी नहीं सकता कि उसकी कुंडली में कौन सा ग्रह पीड़ित है। परंतु चाहते हम सभी हैं कि हम नौ ग्रहों की कृपा प्राप्त कर और आगे बढ़ सकें। दोस्तों, जैसा कि अगर मेरे साथ जुड़े हुए हैं आप पहले से तो ज़रूर जानते होंगे कि मैं ग्रहों के बारे में एक बात बहुत स्पष्ट तौर पे आपसे बताती हूँ कि ग्रहों का क्या काम क्या है। दोस्तों, ग्रहों का काम यही है, चाहे वो कोई भी ग्रह हो, अगर आपकी कुंडली में अनुकूल है तो वो आपको अच्छे विचार देते हैं और उन अच्छे विचारों के माध्यम से आप धन कमाते हैं, आपके रिश्ते अच्छे होते हैं, परिवार में हर जगह से आपको मान सम्मान, परिवार में या बाहर कहीं भी आपको हर जगह से मान सम्मान मिलता है। परंतु वही ग्रह जब आपके बिगड़ जाते हैं, प्रतिकूल हो जाते हैं, तो वो आपकी बुद्धि पे सबसे पहले असर करते हैं और उन बुद्धि में ऐसा विचार लाते हैं जिससे हम अपना पतन स्वयं ही कर बैठते हैं। यानी ऐसा पतन कि जैसे जिन चीज़ों में हमें पैसा नहीं लगाना चाहिए उनमें हम पैसा लगाते हैं और देखते ही देखते हमारा कार्य जो है बर्बादी की तरफ चला जाता है। तो ये हो गई ग्रहों से जुड़ी हुई बातें कि ग्रह जब बिगड़ते हैं तो हमारे जीवन में क्या-क्या समस्याएँ होती हैं। और अक्सर देखा जाता है दोस्तों, रिश्ते भी बहुत अधिक खराब होते हैं और उन सब से घुट कर के व्यक्ति जो है, कई लोग की तो ऐसी स्थिति आ जाती है कि खाने खाने के लिए वो मोहताज होते हैं। तो एक बहुत सामान्य सा मंत्र है जिसे आप अपनी प्रतिदिन की पूजा से पूर्व कर सकते हैं। दोस्तों, आप लोग पूछते हैं कि जो सूर्य देव को अर्घ दिया जाता है या फिर नवग्रह की पूजन भी आप करेंगे तो वो आप कब करेंगे? तो आप अपनी पूजा जो प्रतिदिन घर की पूजा आप करते हैं उससे पूर्व ही आपको ये काम करना होगा। कई हमारे भाई बहन जो हैं वो बोलते हैं कि पहले गणेश जी की पूजा करें या सूर्यदेव को की पूजा करें। दोस्तों, सर्वप्रथम सूर्यदेव की पूजा की जाती है क्योंकि वो ग्रह है, तो इसलिए आप सबसे पहले उनकी पूजा करेंगे। दूसरी चीज़ ये है कि ये मंत्र जो मैं अभी बताने जा रही हूँ तो इसमें आपको कुंडली किसी को दिखाने की आवश्यकता नहीं है कि आपकी कुंडली में कौन सा ग्रह जो है वह अनुकूल है और कौन सा प्रतिकूल है। अगर अनुकूल है, यानी अनुकूल का अर्थ होता है आपके लिए उचित, तो अगर कोई ग्रह आपके लिए उचित है तो भी वो आपकी कुंडली में इस मंत्र को जपने से और अधिक जागृत होकर के और अच्छे परिणाम आपको देगा। और अगर प्रतिकूल है यानी आपके विपरीत है तो भी वो ग्रह जो है वह शांत होकर के और आपके लिए अच्छा परिणाम देने लगेगा। तो दोस्तों, शास्त्र में बताया गया है कि इस मंत्र को जपने के कुछ नियम हैं और प्रतिदिन पूजा के पूर्व, जैसे कि अगर आपके पास, अभी तो बात मैं करूँगी बाद में कि आपको कितने मंत्र जपना है, क्या करना है। तो अगर आपके पास समय है तो आप कम से कम जो है वह इस मंत्र को ज़रूर जपिए और इस मंत्र को आप सूर्यदेव को जल देने के बाद भी जप सकते हैं या फिर आप स्नान करने के बाद जो है इस मंत्र को जप सकते हैं। अब इस मंत्र को जपने के लिए आप चाहें तो 108 बार भी जप सकते हैं और 31 की संख्या में भी जप सकते हैं इस मंत्र को। 31 बार मात्र सुबह सुबह 31 बार इस मंत्र को जपने से आपके नवग्रह जो हैं वह धीरे धीरे शांत होने लगते हैं। और दोस्तों, कैसे भी बिगड़े हों कुंडली में ग्रह, और अगर प्रतिदिन आप इन मंत्रों को जपते हैं तो 40 दिनों में आपको इसका परिणाम जो है वह दिखने लगता है। और प्रत्येक दिन आप ये नियम बनाइए कि देखिए 108 अगर आपके पास समय है तो 108 की संख्या में आप जप कीजिए, नहीं समय है तो आप कम से कम 31 तो ज़रूर बोलिए प्रतिदिन ये मंत्र। और नहीं आप बैठ करके नहीं बोल सकते हैं इन मंत्रों को, आपको लग रहा है कि आप बैठ करके नहीं बोल सकते हैं, तो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं मैं हर एक वीडियो में आपको एक बीच का भी रास्ता बताती हूँ, क्योंकि गृहस्थ जीवन में दोस्तों बहुत सारी हमारे लिए छूट है कि मंत्र जप हुआ या कोई पूजा पाठ हुआ, हम अपने कार्य को करते हुए शुद्धि पूर्वक जो है वह मंत्र जप सकते हैं। एक मंत्र तो इस प्रकार भी जप सकते हैं कि जैसे हमारी शारीरिक चेष्टा कोई नहीं है और हम मुंह में बिना होठ हिलाए भी मंत्र जप सकते हैं। लेकिन मैं आज बताऊंगी कि नौ ग्रह मंत्र आप स्नान के बाद, जैसे आप अपने मंदिर की सफाई कर रहे हैं, पूजा के बर्तन धुल रहे हैं, ये सारे कार्य तो आप करते ही होंगे, तो ये करते हुए भी आप इन मंत्रों को अपने मतलब मुख से जो है बोलते रहिए, जप करते रहिए और कम से कम कोशिश कीजिए दोस्तों कि इकतीस बार तो आप बोल ही दें इन मंत्रों को। और बोलने से आप देखेंगे कि जो ग्रह की पीड़ा होती है वो आपके जीवन में कभी नहीं आएगी। और अगर जपना चाहें माला पे इसको और बहुत ज़्यादा आप परेशान हैं तो मैं यही कहूँगी कि कम से कम प्रतिदिन आप 108 की संख्या में जप करें, उसके बाद अपनी पूजा जो है प्रतिदिन की वो शुरू करें। तो 108 की संख्या में जप करने के लिए देखिए हर ग्रहों के लिए अलग-अलग माला आती है। जैसे गुरु बृहस्पति भगवान, गुरुदेव का जो व्रत, गुरु ग्रह का अगर आपको मंत्र जपना है तो आपको हल्दी की माला चाहिए, और मंगल का जपना है तो फिर मूंगा की माला चाहिए। यानी हर ग्रहों के जप के लिए अलग-अलग माला चाहिए, परंतु नवग्रह मंत्र के लिए आपको अलग-अलग माला लेने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। आप रुद्राक्ष की माला पे ये मंत्र जो है वो जप सकते हैं। रुद्राक्ष की माला पे नवग्रह मंत्र जपना उचित होता है, तो इससे आप इस मंत्र को जप सकते हैं। अब बात करेंगे कि वो मंत्र कौन सा है जिसको आप जप सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, कोई भी मंत्र हुआ, कोई भी पूजा हुआ, मैं हमेशा बताती हूँ कि एक दीपक आपको ज़रूर जला के रखना चाहिए, क्योंकि वो दीपक आपका कर्म साक्षी दीपक है। तो आप मंदिर में सर्वप्रथम दीपक जला दें और दीपक जलाने के बाद आप मंत्र को जपना शुरू करें। दोस्तों मंत्र है ब्रह्मा मुरारी त्रिपुरांतकारी भानु शशि भूम सुतो बुधश्च गुरु शुक्र शनि राहु केतव सर्वे ग्रहा शांतिकरा भवन्तु। दोस्तों, है ना बिल्कुल आसान मंत्र। अगर आप इस मंत्र को एक बो, एक दो दिन, तीन दिन ऐसे जपेंगे तो ये मंत्र जो है आपको याद हो जाएगा। और अभी अगर आपको याद नहीं हो पा रहा है तो इस मंत्र को आप कहीं नोट कर लीजिए, मंदिर में रख दीजिए और सुबह सुबह आप इन मंत्रों को जपना शुरू कीजिए। इससे निश्चित रूप से आपके ग्रह जो है वह अनुकूल हो जाएंगे। बिना घबराए कम से कम 40 दिनों तक इस मंत्र का उच्चारण जो है आप करते रहेंगे। 40 दिन बाद आप देखेंगे कि आपके जीवन में जो ग्रह संबंधी पीड़ा थे, कष्ट थे, वो धीरे धीरे समाप्त होना शुरू हो जाएंगे। क्योंकि दोस्तों, मंत्र के जपने से धीरे धीरे आपके जो ग्रहों की अनुकूलता है वो धीरे धीरे ही आपके साथ होने लगती है और प्रतिकूलता धीरे धीरे समाप्त होने लगती है। तो इस बात को जा, जानना बहुत ज़रूरी है। एक चीज़ और बताऊंगी दोस्तों कि अगर आप चाहें तो अगर आपके पास सफ़ेद आसन है या कुश का आसन है तो उसको बिछा करके बैठ करके ये मंत्र जपेंगे तो ये आपके लिए और अधिक लाभप्रद होगा। और अगर आपको लग रहा है कि आपके जीवन में ग्रहों की समस्या उतनी अधिक नहीं है, आप खुश हैं, परेशान नहीं हैं, तो फिर आप चलते फिरते, यानी कि देखिए मुख शुद्धि होना बहुत ज़रूरी है किसी भी मंत्र के लिए। तो मुख शुद्धि हो, शरीर शुद्धि हो, तो आप इन मंत्रों को मुंह में भी जप सकते हैं। मुंह में का अर्थ है दोस्तों बिना होठ हिलाए, बिना शारीरिक चेष्टा किए आप इस मंत्र को जप सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार करके आप अपने नौ ग्रह की पीड़ा को कम कर सकते हैं, समाप्त कर सकते हैं। और दोस्तों उम्मीद करती हूँ वीडियो आपके लिए बहुत ज्ञानवर्धक रहेगी। मिलती हूँ इसी तरह की वीडियो के साथ। धन्यवाद।